Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज के video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाले है। फाइनली आज के video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Infinix zero 5G 2023 turbo के फ़ोन में डिस्प्ले fingerprint कैसे लगाएंगे। दोस्तों बहुत ही ईजी है, एक ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में जो भी लॉक लगा पासवर्ड पैटर्न उसको हटा देना है। इसके बाद आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen जैसे ही आप लोग सर्च करेंगे यहाँ पे तमाम एप्लीकेशन आपके स्क्रीन पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे नीचे की साइड आपको एक एप्लीकेशन दिख रहा होगा। सिंपली आप लोगों को इस एप्लीकेशन पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। लेकिन ध्यान रहे, डाउनलोड करने से पहले video को लाइक ज़रूर कर दीजिए। और फटाफट चलिए video को शुरू करते हैं। आप इसको डाउनलोड करके ओपन कर लीजिए। जब आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा। अलाउ का ऑप्शन है, अलाउ कर देना है जो भी परमिशन इससे मांगी जाती है। जैसे परमिशन अलाउ कर देते हैं, यहाँ पे मिलता है स्टार्ट का ऑप्शन, आप लोगों को क्लिक करना है स्टार्ट के ऑप्शन पे। और जैसे आप लोग स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके स्क्रीन पे बहुत ज़्यादा यानी जो भी एप्लीकेशन आपके इसके फ़ोन में है सारे दिखाई देंगे। आपको यहाँ पे नीचे आना है, टच लॉक स्क्रीन को परमिशन दे देना है। सभी को परमिशन मिला हुआ है तो टच लॉक स्क्रीन को भी परमिशन दे देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम लोग बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद फिर से आप लोगों को स्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको स्टार्ट सर्विस का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको ऑन कर देना है। दो तीन दिन, दो तीन बार आप इस पर क्लिक करेंगे ये ऑन हो जाएगा। वॉलपेपर आपको मिलेगा, बैक आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे सेट लॉक स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे सेट लॉक स्क्रीन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत से आपको फ़ोटोज़ दिखाई देंगे, वॉलपेपर दिखाई देंगे। तो यहाँ पे नीचे आना है, आप लोगों को कोई वॉलपेपर चूज़ कर लेना है। जो भी वॉलपेपर आप लोग चूज़ करना चाहते हैं वो चूज़ कर लीजिए। इसके बाद राइट साइड नीचे यहाँ पे ऊपर देखेंगे बीच में एरो बना हुआ है, एरो पर क्लिक करके लास्ट वाले पेज पर चले जाएंगे। फिर इसके बाद राइट साइड ऊपर की तरफ कॉर्नर में राइट का सिंबल है, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग आ जाते हैं, कुछ ऐसा इंटरफेस फाइनली आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे डन का ऑप्शन है, इसके ऊपर आप लोगों को दो बार यहाँ पे क्लिक करना है। हम जो है डन का ऊपर, डन के ऊपर यहाँ पे दो बार क्लिक करेंगे, ये देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक करते हैं दो बार। इसके बाद आप लोगों को डन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, फिर से कंफर्म करने के लिए दो बार क्लिक करना है और डन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे चार अंकों का कोड इंटर करना है, कोई भी कोड इंटर कर दीजिए। दो बार इंटर करेंगे कंफर्म हो जाता है। इसके बाद ये डन हो जाता है। अब इस एप्लीकेशन में कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। फाइनली एप्लीकेशन को हम कट कर देते हैं, अपने फ़ोन को लॉक करते हैं। लॉक करने के बाद दोस्तों चलिए आपको अनलॉक करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने अपने फ़ोन के सेटिंग से लगाया है स्वाइप टू ओपन, आप भी लगा सकते हैं। जब आप स्वाइप करते हैं तो आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होता है, बल्कि डिस्प्ले fingerprint मांगता है। कोई कहीं भी टच करे आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। जहाँ पे आपने दो बार क्लिक किया था, दो बार आप क्लिक करेंगे आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा।